और हर एक विद्यार्थी के मन में यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे यदि कोई चुनाव लड़ रहा है, तो इस बारे में जान लीजिए, किसी को भी, हर एक को भी, हर एक व्यक्ति को भी, चाहे एक किसान भी होता है, आप किसान हो या बनिया हो, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे चुनाव लड़ने वाला हो, राजनेता है, ठीक है, कोई भी लोगों के सामने में अपना लक्ष्य ज़रूर तैयार रखना चाहिए। अपना लक्ष्य आप क्लियरली रखिए, अपना लक्ष्य को आप अपने सामने में रखिए और लक्ष्य कभी भी हमेशा रखिएगा तो यह बात ध्यान में, माइंड में बसा करके रखिएगा कि लक्ष्य कभी भी ऊँचा रखिएगा, लक्ष्य को कभी नीचा नहीं गिरने दीजिएगा। जितना बड़ा लक्ष्य रहेगा उतना ज़्यादा आपको मेहनत करने का मौका मिलेगा और उतना ज़्यादा आपको मेहनत करने के लिए आपका शरीर यानी कि आपका अंदर का आत्मा आपका अलाउ करेगा कि हाँ इतना ज़्यादा मेहनत करो। आपको थोड़ा सा बड़ा लक्ष्य रहेगा तो थोड़ा सा बड़ा मेहनत की ज़रूरत पड़ेगा और खुद में बखुद अगर आपका लक्ष्य तैयार है ना तो आपको मेहनत ज़रूर आपको हो जाएगा। यदि लक्ष्य नहीं तैयार है तो ही वही व्यक्ति को मेहनत करने में कठिनाई होता है। आपका लक्ष्य हमेशा मज़बूत रखिए, लक्ष्य के पीछे आप पागल हो जाइए। किसी भी चीज़ को अगर आपको पाना है तो ऐसा हो कि आप उसको पाने के लिए पागल हो गए हैं, ऐसा मन बना लीजिए, जनरली मैड नहीं, ठीक है, उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए आप पागल बन जाइए, ठीक है। इतना मेहनत ज़रूर कर लीजिए ताकि वह लक्ष्य आपके सामने में एकदम फिफ्टी साबित हो जाए, वह लक्ष्य आपको यह लगे कि नहीं यह काफी एकदम छोटा है। वैष्णो माता मंदिर का ऐसे तो अभी तक हम नहीं गए हैं, लेकिन हमको इतना पता चला है कि लगभग सात हजार सीढ़ियां हैं। लेकिन सात हजार सीढ़ियां को चढ़ने वाले कोई भी व्यक्ति होते हैं तो शुरुआती में एकदम उसके मन में यह भाव होता है कि नहीं हम चढ़ जाएँगे तो ही वह चढ़ पाता है, नहीं तो जिसको यदि मन में थोड़ा सा भी सस्पेंस आ जाता है वैसे व्यक्ति को वहाँ पर जाने के बाद अंतिम में छह हजार सीढ़ी पार कर लेने के बाद भी उसको दिक्कत होने लगता है और काफी उसको कठिनाई ऐसा लगने लगता है कि नहीं अब हमसे नहीं होगा। इसीलिए आप अपने लक्ष्य को मज़बूत रखिए, लक्ष्य को कामयाब बनाने की ओर रखिए, लक्ष्य को हमेशा इतना बड़ा रखिए कि आपको लक्ष्य देख करके ही आपके मन में जो विरोध की आशंका है वह मन के विरोध की आशंका आपका खत्म हो जाए। एक बड़े एफएम का यानी कि राजस्थान के फ़ेमस एफएम है जो आरजे कार्तिक के नाम से एफएम फ़ेमस है, नाइन नाइन्टी दशमलव एट एफएम है, ठीक है। आरजी आरजे कार्तिक बहुत काफ़ी बड़े हमारे तो खैर फेवरेट है, ठीक है। आरजे कार्तिक बोलते हैं एफएम के मामले में वही मेरे फेवरेट लोग हैं, ठीक है। वो बोलते हैं कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। तो आप कोई भी लक्ष्य यदि आप हासिल करने चलते हैं तो आप कुछ ऐसा कर दिखाइए कि पूरा दुनिया आपके जैसा करना चाहे। यह नहीं कि दुनिया को देख करके आप करते हैं, ऐसा कभी नहीं। आप कुछ ऐसा कीजिए ताकि आने वाले जो भी लोग हैं वह सभी आपको जैसा करना चाहें, ठीक है। तो ऐसा लक्ष्य रखिए हमेशा। तो चलिए अब।